भगवान शिव को हिंदू धर्म में सरवोच वस्ठाई माना जाता है शिवलिंग को भी भगवान शिव का ही प्रतीक माना जाता है लेकिन हमारे अपने धर्म में ही लोगों को शिवलिंग का असली अर्थ नहीं पता क्यूंकि हमारे धर्म में ही अधिक्तम लोगों को धर्म का ग्यान अपने बुजर्गों से मिलता है जिसमें भाशा के बदलाव और समय के अंतराल के कारण कई कमियां आ जाती है ऐसी ही कमिया में शिवलिंग के अर्थ में सुनने को मिलती है तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं शिवलिंग का संपूर्ण अर्थ और वो ग्यान जो हर एक हिंदू को पता होना जरूरी है अगर आपको ये ग्यान नहीं है तो आपकी धर्म की जानकारी ही अधूरी है दरसल आज कई विदेशी और गैर हिंदू शिवलिंग को लिंग ही समझते हैं जबकि हिंदू धर्म में अज्यानी भी यही समझते हैं और इसे बढ़ावा देते हैं असल में अगर हम अपने वेदों का गहन अध्यन करें तो उसमें शिवलिंग का वर्नन किया गया है शिव को इस ब्रह्मान का एक मात्र स्थ्रोध बताया गया है उन्हें निराकार और स्थाई बताया गया है लेकिन शिवलिंग को लिंग बताया ही नहीं गया ये पुढ़ी सिर्फ उन अज्ञानियों की वज़े से फैली है जिने भाशा तक का ज्ञान नहीं था संस्कृत में लिंग का अर्थ होता है प्रतीक तो शिव लिंग का अर्थ बना शिव का प्रतीक जिस तरह हम किसी देश के प्रतीक को उस देश का जंडा मानते हैं वैसे ही भगवान शिव जिनका कोई आकार ही नहीं है तो उन्हें भी एक प्रतीक से पूझा जाता है इसी तरह अगर आप पूरी दुनिया में प्राचीन शिव लिंग को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हर शिव लिंग का आकार दूसरे से अलग ही होता है यही है समय के अंतराल के कारणाई शिव लिंग के रूप में बतलाब शिव लिंग को शिव का प्रतीक मानकर एक आकार बनाया गया जिसमें भगवान शिव की पूझा की गई उस समय भारत वर्ष में संस्कृत का चलन था तब लिंग का अर्थ प्रतीक मना जाता था जैसे स्त्री लिंग यानि स्त्री का प्रतीक और पुरिंग यानि पुरुष का प्रतीक लेकिन जैसे ही विदेशी आक्रमन कारियों ने भारत पर आक्रमन किया तब यहां पर भाषा में भी तुठिया आने लगी इसी से अर्थ में भी बतलावाते चले गए आज भी अधिक्तम हिंदू सिर्फ सुना हुआ ग्यान ही सच मनते हैं और उनके पास शीमत भगवत गीता या वेदों का लिखी दूप नहीं होता इस कारण वो इन गलतियों को भी सही मान लेते हैं अब आपको ये तो पता लग गया कि शिवलिंग का कोई यौरत नहीं बलकि शिव का प्रतीक है अब मैं आपको बताता हूँ ये शिव का प्रतीक कैसे बना दरासल शिवलिंग को अ प्राजीन समय से ही अनन्थ का प्रतीक यही रहा, लेकिन पश्च्वी सभ्यता से ही इसे ये अकार कहा जाने लगा, जिसे हम आग इन्फिनिट कहते हैं। इससे हमें पता चलता है शिव अनन्त है और उनका प्रतीक है यह अंडा का रूप उसके बाद उसके उपर तीन रेखाईं अंकित की जाती हैं जिनका अर्थ होता है त्रीनेत्री, त्रीलोकी और त्रीकाल दर्शी इसी रूप की पूजा की जाती है यानि अनन्त महासागर के निर्माता जो निराकार रूप में हर स्थाई वस्तु और उर्जा का किंद्र हैं ऐसे ही निराकार स्थाई रूप के प्रतीक को हम भौतिक आकार में ढालकर ध्रान के संकक्ष महसूस करते हैं अब आपको भी ये वीडियो हर प्रिय को शेर करनी है ताकि वो शिवलिंग का सही अर्थ जान सके और अगर आपको कोई शिवलिंग का गलत अर्थ बताए तो आप उसे ये वीडियो दिखा कर चुप करा सके इसी के साथ आप इस वीडियो में कमेंट भी करें इसी से हमें ऐसी और वीडियो बनाने की प्रिंटना मिलती है धन्यवाब